हेलो एवरीवन, सो आज की जो टॉपिक है that is audible and inaudible sound. हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि Audible साउंड क्या होता है और Inaudible साउंड क्या होता है, ठीक है। दोनों में, अ, थोड़ा सा मतलब डिफरेंस है और इसके ऊपर क्योंकि एनसीईआरटी में बहुत ज़्यादा नहीं दिया हुआ तो मैंने कुछ नोट्स डाले हैं जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे इन दोनों को समझने के लिए। तो सबसे पहली चीज़ तो जो भी साउंड, कोई भी तरह का साउंड जो ह्यूमंस you know सुन सकते हैं उसको हम लोग Audible की कैटेगरी में डालते हैं। और इन द सेम वे कोई भी ऐसा साउंड जो ह्यूमन नहीं सुन सकते उसको हम लोग Inaudible की कैटेगरी में डालते हैं। नाउ बिफोर आई स्टार्ट, अब ये मतलब नहीं है कि हम सुन नहीं सकते तो वो साउंड प्रोड्यूस ही नहीं हो रहा या उसकी फ्रिक्वेंसी ही नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है। बेसिकली फैक्ट ये है that sound of frequency less than 20 vibration per second और 20 हर्ट्ज, मतलब पर सेकेंड में जो 20 वाइब्रेशन से कम यू नो प्रोड्यूस कर रहा है वाइब्रेशन, 20 हर्ट्ज से कम जो भी है वो ह्यूमन ईयर डिटेक्ट नहीं कर सकते। और अगर ह्यूमन ईयर उसको डिटेक्ट नहीं कर सकते 20 हर्ट्ज से कम को, तो हम उसको Inaudible बोलते हैं। तो क्या केवल 20 हर्ट्ज से जो कम है केवल उसको हम लोग Inaudible बोलेंगे? नहीं। क्यों? On the higher side sounds of frequencies higher than about, आपको यहाँ पे एक और इन्होंने वाइब्रेशन की क्वांटिटी बता रखी है, ठीक है, that is 20,000 vibrations per second. अगर उससे ज़्यादा वाइब्रेशन पर सेकेंड हो रही हैं तो वो भी ह्यूमन ईयर नहीं सुन सकते। तो यहाँ पर फिर से एक बार देख लेते हैं ताकि कंफ्यूजन ना रहे। First is less than about 20 vibrations per second और दूसरा है higher than about 20,000 vibration per second. इसको अगर मैं सिंपल टर्म्स में बोलूँ, ये दोनों ऐसी क्वांटिटीज़ हैं जिसको मतलब ये, अ, जिसे कहते हैं ना एक बीच का एक ऐसा है जिस, जिसके कम और जिससे ज़्यादा हम लोग नहीं सुन सकते, हम इसके बीच का जो वाइब्रेशंस होते हैं ना वो सुन सकते हैं, that is 20 hertz to 20,000 hertz, या फिर अगर मैं उसको कन्वर्ट कर दूँ तो वो 20 किलो हर्ट्स में आ जाएगा, ठीक है। इसके भी, इसके आगे पीछे का जितना भी है वो हम नहीं सुन सकते। तो यहाँ पे उसने एक्सप्लेनेशन भी दी है, thus for human ear the range of audible frequency is रफली फ्रॉम 20 टू 20,000 हर्ट्स। नाउ लेकिन अभी क्योंकि ये ना बहुत कम दे रखा है तो मैंने, अ, कुछ नोट्स प्रिपेयर किए हैं जो आपको हेल्प करेंगे समझने के लिए कि टॉपिक में बोल क्या रहे हैं वो आपको। So audible and inaudible sound की अगर मैं बात करूं, जब भी हम लोग बात करते हैं कि सिंपल पेंडुलम तो वाइब्रेट कर रहा है, ठीक है, वो मतलब प्रॉपर वाइब्रेट कर रहा है, बट हमें उसका साउंड क्यों नहीं आता है? हमें उसका साउंड इसलिए नहीं आता है क्योंकि जो उसकी फ्रिक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा लो है, it is very low. We can not hear sound with very low frequency. जिसकी भी लो फ्रिक्वेंसी होती है उसको हम नहीं सुन सकते हैं। जैसे कि नाउ Audible जो हम सुन सकें, Inaudible जो हम ना सुन सकें, दैट इज़ ह्यूमन की बात हो रही है, इसका मतलब यहाँ पे ह्यूमन बीइंग की बात हो रही है।
तो अगर हम चाहते हैं कि हम लोग कोई भी Audible साउंड सुने या ऐसा कोई साउंड जो Audible की कैटेगरी में आए, तो पहली कंडीशन ये होनी चाहिए कि वो जो फ्रिक्वेंसी है उसकी ट्वेंटी हर्ट्ज तक होनी चाहिए, मतलब it should vibrate with the frequency of twenty hertz, ठीक है। और हाँ, ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो मतलब वही जो यहाँ पे हम लोग रेंज पढ़ रहे थे वही वाली रेंज की बात हो रही है, twenty to twenty thousand hertz. It should be the frequency which is the audible frequency. Now condition to produce audible sound, अगर मैं चाहती हूँ कि Audible साउंड प्रोड्यूस हो तो उसके लिए क्या बताया मैंने यहाँ पे, यही चीज़ थी फर्स्ट कंडीशन जो हम पूरी कर चुके हैं कि ट्वेंटी हर्ट्ज से ज़्यादा you know उसकी फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए। दूसरा यहाँ पे उसने Audible रेंज भी लिखी है twenty hertz to twenty thousand hertz, ये लोअर लिमिट आ जाती है, ये अपर लिमिट आ जाती है, ठीक है। नाउ अब इसी के बेसिस पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हम पढ़ेंगे, बहुत मतलब बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, बहुत ज़्यादा ईजी है। इंफ्रासोनिक साउंड एंड अल्ट्रासोनिक साउंड्स, ये होते क्या हैं? इंफ्रासोनिक साउंड्स ह्यूमन नहीं सुन सकता एंड अल्ट्रासोनिक साउंड भी ह्यूमन नहीं सुन सकता। Then difference क्या है? ये दोनों Inaudible के अंदर आते हैं, लेकिन इसके अंदर डिफरेंस ये है कि जिसकी फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी हर्ट्ज से लेस होती है उसको हम लोग इंफ्रासोनिक साउंड बोलते हैं। फिर से सुनिए, जिसकी फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी हर्ट्ज से लेस है उसको हम लोग इंफ्रासोनिक साउंड बोलते हैं, एंड जिसकी फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा होती है उसको हम लोग अल्ट्रासोनिक साउंड्स बोलते हैं। आप समझे बात? इसमें कम की बात हो रही है, इसमें ज़्यादा की बात हो रही है। जो कम होती है that is infrasonic, जो ज़्यादा होती है that is ultrasonic. And जो राइनोसोरस होते हैं वो इंफ्रासोनिक साउंड प्रोड्यूस करते हैं तो हमको पता ही नहीं चलता, हमें लगता है कि कुछ बोल ही नहीं रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। एंड सेम वे में बैट्स जो होते हैं वो अल्ट्रासोनिक साउंड यानी ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा की फ्रीक्वेंसी में वो प्रोड्यूस कर सकते हैं and they can hear it too, सुन भी सकते हैं। सेम वे में बहुत सारे और भी एग्जाम्पल्स दे रखे हैं कि डॉग, मंकी, डियर, लेपर्ड्स, ये सब अल्ट्रासोनिक साउंड जो होते हैं ना सुन सकते हैं, ह्यूमन इनको नहीं सुन सकते क्योंकि ह्यूमन की जो भी रेंज दे रखी है उसके बीच में अगर कोई साउंड होगा तो ह्यूमन उसको सुन पाएँगे, वरना नहीं सुन पाएँगे। Now due to high frequency ultrasound has a greater penetrating power, यानी वो क्योंकि उसकी हाई फ्रीक्वेंसी होती है, पेनिट्रेटिंग is to घुस जाना, मतलब अंदर घुस जाना। सो अल्ट्रासाउंड क्या करता है, वो काफ़ी हद तक ऐसी चीज़ों के अंदर एंटर कर सकता है जहाँ नॉर्मल चीज़ें नहीं एंटर कर पाए। जैसे आपने सुना होगा अल्ट्रासोनिक, जो अल्ट्रासाउंड की मशीन होती है जो अंदर क्या-क्या है ये सारी चीज़ें you know एक आइडिया दे देती है। तो ये कैसे हो पाता है? क्योंकि, क्योंकि उसमें अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज़ होती हैं ट्वेंटी थाउजेंड जो उससे ज़्यादा हर्ट्ज़ की होती है फ्रीक्वेंसी वो यूज़ होती है। एंड उसको डिटेक्ट करने के लिए we need special equipment, special equipments की ज़रूरत होती है। एंड इसका कई जगह पे यूज़ है, मतलब ऐसा नहीं है कि एक ही जगह पे, कई जगह पे यूज़ है। जैसे कि मेडिसिनल साइंस में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ है, जो मैंने अभी अभी बताया आपको एग्जाम्पल।
ओशन के डेप्थ वगैरह में भी इसका यूज़ होता है नापने के लिए एंड कई सारे ट्रीटमेंट मतलब पेन के ट्रीटमेंट के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। So there are many different kind of application of this ultrasound but most importantly हम क्योंकि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलेंगे तो ये एक जिसे कहते हैं ना ओवरव्यू हो गया about the audible and inaudible sound. Now I think I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा कि Audible और Inaudible के बीच में क्या मतलब मेन डिफरेंस है। एक छोटा सा पॉइंट और है यहाँ पे, डॉग्स क्योंकि जिसे कहते हैं ना ज़्यादा, अगर ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा हर्ट्स है, मतलब हर्ट्स उससे ज़्यादा है, तो मतलब वो अल्ट्रासोनिक की कैटेगरी में आ गया। क्योंकि डॉग्स के पास ये एबिलिटी होती है कि वो सुन सकते हैं, तो कई लोग पुलिस ऐसे होते हैं जो हाई फ्रिक्वेंसी वाली विसल्स यूज़ करते हैं जो ह्यूमंस नहीं सुन सकते बट डॉग्स सुन सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा ये भी बोला है कि जो अल्ट्रासाउंड इक्विपमेंट है वो काफ़ी सारी मेडिसिनल प्रॉब्लम ट्रीट करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए यूज़ होता है। सो आई रियली होप कि आपको समझ में आ गया हो। अगर इसमें कुछ भी समझ में आया हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। And if you want to see more videos just comment कि आपको कौन से टॉपिक पे वीडियो देखनी है, and I think I try to make a video on that. Thank you so much.